दोस्तों, आज मैं आपको एक ही कुकर में दाल और रोटी दोनों चीज़ें बनाना बता रही हूँ। और ये जो आज की रेसिपी है बहुत हेल्दी होती है। इसको आप लंच में, डिनर में दोनों टाइम बना के खा सकते हैं। खाने में ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए देर किस बात की, आज की इस स्पेशल रेसिपी को बनाना हम लोग शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हमें दाल उबालनी है। तो मैंने यहाँ पर एक पैन में एक कप दाल डाली है, ये तुअर की दाल है और इसको हमें अच्छे से लगभग दो से तीन बार धो लेना है। धोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें जो गंदगी होती है ना, वो अच्छे से साफ़ हो जाती है। धोने के बाद दाल को डालेंगे एक प्रेशर कुकर में। साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम चार कप पानी। एक कप दाल के लिए मैं चार कप पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैंने दाल पहले से भिगो के नहीं रखी है, इसलिए पानी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। अगर आप दाल को भिगो के बनाते हैं तो इसमें जो पानी है उसकी मात्रा कम पड़ती है। अब डाल देंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी। दोनों को अच्छे से मिलाते हुए कुकर को हमें बंद कर देना है और लगभग तीन से चार सीटी आने तक दाल को हम पका लेते हैं। ये कर दिया मैंने गैस को ऑन। चलिए जब तक दाल पक रही है हम रोटी के लिए आटा तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने एक कप गेहूँ का आटा। आटे में डालेंगे हम दो चुटकी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक। सारी चीज़ों को पहले मिला लीजिए इस तरीके से और उसके बाद डालिए थोड़ा थोड़ा करके पानी और इसका डो तैयार कर लीजिए। थोड़ा सा हमें सॉफ्ट डो बनाना है, जैसा कि डो रोटी बनाने के लिए बनाया जाता है तो यहाँ पर भी रोटी के लिए उतना ही सॉफ्ट डो लगाना है। डो यहाँ पर हमारा ये लग चुका है। अब मैं इसको रख देती हूँ फूलने के लिए और चलिए दाल देख लेते हैं क्योंकि उसमें सीटियाँ आ चुकी है। ये दाल यहाँ पर अच्छे से उबल चुकी है। देखिए एकदम परफेक्ट इसका टेक्सचर है और परफेक्ट तरीके से दाल उबली हुई है। अब हम दाल में तड़का लगाएंगे। एक कढ़ाई में डालेंगे छः चम्मच घी। आप चाहे तो तेल से भी लगा सकते हैं, पर घी से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। घी गर्म होने के बाद डालेंगे इसमें एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच जीरा, दो सूखी वाली लाल मिर्च, आप हरी मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं। भून लेते हैं थोड़ा सा इनको ऐसे और भुनने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं एक बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को हल्का सा ग्लॉसी करेंगे। इसको हम जलाएंगे नहीं, हल्का सा ग्लॉसी होने तक पकाएंगे। प्याज यहाँ पर हमारी अच्छे से पक चुकी है और भुन भी चुकी है, तो इसमें डाल देते हैं एक बारीक कटा हुआ टमाटर। साथ ही साथ डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। मिला लेते हैं मसालों को अच्छे से टमाटर और प्याज में और इसको लगभग दो से तीन मिनट तक ऐसे ही भून लेते हैं। तो जब तक हमारे ये टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो रहे हैं, चलिए अब हम रोटी तैयार कर लेते हैं। आटा यहाँ पर अच्छे से फूल चुका है, तो इसके ऊपर डाला है मैंने थोड़ा सा सूखा आटा और बेलन की मदद से बेलते हुए इसकी हमें एकदम बड़े सी रोटी तैयार करनी है। ध्यान रखें कि बड़ी सी बनाएं और पतली बनाएं, मोटी ना रखें।
रोटी बनने के बाद चाकू की मदद से इसको हमें डायमंड शेप में काट लेना है। आप चाहे तो ऐसे भी लंबे लंबे से छोटे छोटे पीस इसके काट सकते हैं। तो ये यहाँ पर रोटी को मैंने काट लिया है और इसको मैंने एकदम पतला बेला था। आप देख सकते हैं कितनी पतली यहाँ पर ये रोटी बिली थी और इसके जो पीस हैं वो भी बहुत ज़्यादा पतले हैं। और यहाँ पर हमारी जो प्याज और टमाटर है अच्छे से भुन चुके हैं। ये हमारा पेस्ट बन गया है तो इसमें डाल देते हैं उबली हुई दाल। साथ ही साथ इसमें डालेंगे दो कप पानी, क्योंकि हमें ये जो दाल है ना पतली चाहिए, गाढ़ी नहीं चाहिए है। मिला देते हैं अच्छे से। मिलाने के बाद अब हम इसमें डाल देते हैं तैयार की हुई अपनी कटी हुई रोटी। यहाँ पर मैंने दाल में नमक नहीं अभी डाला है, क्योंकि नमक मैंने उबलते समय डाला था तो नमक इसमें प्रॉपर है। और कटी हुई रोटी डालने के बाद इसको कवर करके लगभग पंद्रह मिनट तक ऐसे ही लो फ्लेम पे पकाना है। पंद्रह मिनट बाद ये देखिए हमारी दाल रोटी यानी कि दाल ढोकली बन के तैयार हो गई है। प्रॉपर तरीके से पक गई है। आप चेक करने के लिए क्या करें, एक ढोकली को लें और ऐसे दबा के देखें, अगर अच्छे से पक जाती है तो वो चिपकती नहीं है उंगलियों में, अच्छे से टूटती है। डाल दिया है मैंने दो चम्मच नींबू का रस। अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद गैस को कर देंगे हम बंद और इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और चलिए अब हम इसको कर लेते हैं गरम गरम सर्व। दोस्तों ये रही यहाँ पर हमारी गरम गरम दाल रोटी यानी कि दाल ढोकली। है ना, इसको बनाना बहुत आसान, बिना झंझट के आप इसको एक ही कुकर में फटाफट से बना के खा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे आपके साथ अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।